नमस्कार, आप देख रहे हैं जनभावना टाइम्स, आपके साथ मैं हूं अंकिता। Patna का Jethuli इलाका उस समय सुलग उठा जब वहां पार्किंग विवाद को लेकर आगजनी और तोड़फोड़ मच गई। Jethuli गांव में रविवार को पार्किंग को लेकर दो पक्षों में हुए विवाद में 50 राउंड फायरिंग हुई, जिसमें दो लोगों की मौत हो गई। फायरिंग में चार और लोगों को गोली लगी है, जिन्हें इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती किया गया है। घटना से आक्रोशित लोगों ने आरोपी के घर और मैरिज हॉल में आग लगा दी। पुलिस ने घर में फंसी महिलाओं, बच्चों को रेस्क्यू किया है। आग से घर में रखी दो गाड़ियां भी जलकर खाक हो गई। पार्किंग को लेकर दो पक्षों के बीच हुए विवाद के मामले में ये आगजनी दीदारगंज में हुई है। कई गोदाम को आग के हवाले कर दिया गया है। धान, चावल, सिगरेट के गोदाम में आगजनी की खबर है। फिलहाल गोदाम में लगी आग पर काबू पा लिया गया है। आग से दो ट्रक, एक जेसीबी, तीन कबाड़ की गाड़ियां जलकर राख हो गई हैं। मौके पर भारी संख्या में पुलिसकर्मी तैनात किए गए हैं। बताया जा रहा है कि पुलिस और भीड़ के बीच झड़प हुई थी, जिसमें कुछ मीडिया कर्मियों को भी चोट आई है। घटनास्थल में गुस्साए लोगों ने आग बुझाने के लिए पहुंची फायर ब्रिगेड की गाड़ी को भी आगे नहीं जाने दिया। गुस्साई भीड़ ने टायर की हवा निकाल दी। घटनास्थल से पुलिस और मीडिया कर्मियों को भी खदेड़ा गया। पूरे गांव में पुलिस का सख्त पहरा है। इस मामले में चार लोगों को गिरफ्तार किया गया है। फायरिंग में मारे गए गौतम कुमार के परिजन ने बताया कि वो लोग अपनी निजी पार्किंग से गाड़ी निकाल रहे थे और रास्ते में आरोपी पक्ष के लोगों की गाड़ी से गिट्टी उतारी जा रही थी। गाड़ी हटाने को कहा गया तो लोगों ने झगड़ा शुरू कर दिया। पीड़ित परिवार के एक अन्य सदस्य ने बताया कि कार पार्किंग को लेकर Jethuli गांव के रमेश राय, सतीश राय, उमेश राय, बच्चा राय ने मिलकर गौतम कुमार पर जमकर गोलीबारी की। उमेश राय गुट के लोगों ने 50 राउंड से भी अधिक गोलीबारी की, जिसमें छह लोग घायल हो गए। परिजनों का कहना है कि फायरिंग में गौतम कुमार और रोशन राय की मौत हो चुकी है। फिलहाल गांव में भारी पुलिस बल तैनात है। मौके पर सीनियर अधिकारी भी कैंप कर रहे हैं और हालात को काबू में करने के लिए तमाम कोशिशें जारी हैं। देश और दुनिया की तमाम खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए जनभावना टाइम्स के साथ। नमस्कार।